1S से लेके 13S तक all type of BMS module. तो दोस्तों जैसा कि वीडियो में देख रहे हो, इधर पे है आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, eight types of BMS module and दोस्तों ये डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज का है। तो इस वीडियो में आपको BMS module के रिगार्डिंग जितना भी कन्फ्यूजन है वो पूरा क्लियर हो जाएगा। मैं इजीली आपको समझा दूंगा कि भाई BMS module कहाँ पे इस्तेमाल करना होता है, BMS module कैसे सिलेक्शन करेंगे, क्योंकि BMS module का एक मिनिमम एक पैरामीटर होता है करंट का, ठीक है, लाइक 20 एम्पियर 30 एम्पियर। तो कौन से battery पे 20 एम्पियर काम करेगा, कौन से battery पे 30 एम्पियर, उसका भी कन्फ्यूजन को हम लोग क्लियर करेंगे। एंड दोस्तों कहाँ पे कौन सा BMS लगाना चाहिए उसके बारे में भी बात करेंगे। तो इधर पे आपका 1S से लेके 13S तक BMS module रखा हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये जो BMS आप लोग देख रहे हो दोस्तों, ये है आपका 1S BMS, ठीक है। 1S BMS मतलब कि आपका एक सिंगल पीस ऐसा एक battery के लिए अगर आपको BMS प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, इसका प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो आपका ये BMS यूज़ होता है। तो इस BMS का Connection मैं बोलता हूँ, देखिए बहुत ही छोटा होता है आपका battery के मुकाबले, ऐसे साइड में इसको फिक्स करना होता है डबल साइड टेप से। तो इस BMS में देखिए पीछे इसका पूरा Connection का डायग्राम दिया है। इधर पे देखिए B positive and P positive जो है, मतलब battery का एंड battery से जो पावर निकलेगा उसका पॉजिटिव एक ही सिंगल टर्मिनल इधर पे कनेक्ट करेंगे, ठीक है। इधर से P negative जो है, मतलब पावर का जो नेगेटिव है वो इधर से निकालेंगे ये वाला टर्मिनल से, एंड battery नेगेटिव इस पे लगाएंगे। मतलब कि दोस्तों battery का नेगेटिव अलग है एंड पावर का नेगेटिव अलग है, बाकी battery का पॉजिटिव एंड पावर का पॉजिटिव सिंगल पोर्ट से निकला जा रहा है, ठीक है। इधर पे एक ही battery है तो कोई Connection में कोई कन्फ्यूजन नहीं है। तो अभी बात करते हैं इस BMS module के बारे में दोस्तों। इधर पे देखिए 1S BMS ये आपका 5 एम्पियर करंट के लिए है, ठीक है। इसका देखिए अगर नॉर्मल वोल्टेज देखूँ तो नॉर्मल वोल्टेज होता है दोस्तों 3.7 वोल्ट, फुल चार्ज जो वोल्टेज है वो है आपका 4.2 वोल्ट एंड लो वोल्टेज है आपका 3.0 वोल्ट। अभी दोस्तों बात आती है कि भाई करंट लिमिट इसका कैसे चूज़ करें। देखिए सपोज अगर आप ये battery यूज़ करें, इधर से आप एक एलईडी जला रहे हो सिंपल से, एलईडी अगर आप ऑन करते हो, एलईडी आपका 1 एम्पियर करंट लेता है, वो करंट आपका 5 एम्पियर से कम है, आप इजीली ये वाला BMS यूज़ कर सकते हो। मतलब कि लोड करंट, ऐसा नहीं है कि भाई ये BMS 5 एम्पियर के मतलब कि 5 AH battery के लिए, ऐसा नहीं होता। BMS का करंट और एच अलग अलग होता है। करंट का मतलब होता है कि आपका लोड करंट कितना होता है। सपोज ये 5 एम्पियर के, तो अगर इसको आपको डिस्चार्ज करना है तो 5 एम्पियर के अंदर अगर करेंगे तो BMS अच्छा सा रहेगा, 5 एम्पियर के ऊपर हो जाएगा तो BMS जल जाएगा। आप एक एलईडी यूज़ कर रहे हो जिसका 2 एम्पियर का करंट इस battery से ड्रॉ हो रहा है, आप ये BMS यूज़ कर सकते हो। मतलब अप टू मैक्सिमम 5 एम्प तक अगर आपका करंट ड्रॉ हो रहा है battery से तो आप इजीली ये वाला BMS यूज़ कर सकते हो। अभी जैसे कि सिंगल battery से 1-2 एम्पियर के ज़्यादा ड्रॉ नहीं होता, ज़्यादातर जितना भी हम लोग एप्लीकेशन यूज़ करते हैं वो सभी 1-2 एम्पियर के अंदर आ जाता है। तो इसके लिए ये वाला BMS एकदम बेस्ट है 1S में। अभी चलिए जंप करते हैं 2S पर।
ये रहा दोस्तों 2S BMS and इस पे Connection का मैं थोड़ा बोल देता हूँ। ये देखिए इधर पे B positive and B negative है, बी पॉजिटिव बी नेगेटिव। इधर से देखो इस पे बी एस बी एम ऐसे निकल पे लगा हुआ रहता है। तो जो battery का पॉजिटिव होगा two S B M S, two S battery मतलब है आपका 8.4 वोल्ट का, तो 8.4 वोल्ट पे पॉजिटिव में ये वाला जाएगा, नेगेटिव में ये वाला जाएगा, और मिडिल का जो Connection है ये वाला वो आपका जाएगा 3S Connection पे, ठीक है, मतलब दोनों battery का मिडिल का जो Connection हुआ, ठीक है। And P positive P negative से आप पावर का लाइन निकाल लेंगे। तो इधर पे देखिए 2S BMS का आपका जो नॉर्मल वोल्टेज हुआ, मतलब battery का जो नॉर्मल वोल्टेज आता है 7.4 वोल्ट, फुल चार्ज वोल्टेज होगा 8.4, लो चार्ज होगा 6.0। अब अगर ये वोल्टेज आपको समझ में नहीं आ रहा तो इसको मैं थोड़ा सा इजीली बोलता हूँ। हम लोगों का जो lead acid battery होता है दोस्तों उसका नॉर्मल हम लोग 12 वोल्ट बोलते हैं, ठीक है। तो lithium ion का नॉर्मल ये वाला वोल्टेज lead acid का 12 का बराबर होता है, ठीक है। फुल चार्ज lead acid का फुल चार्ज वोल्टेज होता है आपका पंद्रह वोल्ट, फोर्टीन वोल्ट अप्रॉक्स, ठीक है। तो ये वाला वो, एंड लो चार्ज वोल्टेज होता है आपका lithium ion में, lead acid में आपका 9 वोल्ट अप्रॉक्स, ठीक है। तो वो आपका लो वोल्टेज। अगर स्टैंडर्ड यूजेज जैसा कि lead acid में 12, lithium में होता है 11.1। ये रहा 3S BMS, three S twenty ampere rating का जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है दोस्तों कोई भी 12 वोल्ट के एप्लीकेशन पे, ठीक है। अगर 12 वोल्ट का आपको lithium ion battery बनाना है जिसे आप seven seven five motor, fan वगैरह, एलईडी वगैरह सब कुछ जला पाएंगे, तो ये वाला BMS आपको यूज़ करना पड़ेगा। इस BMS का देखिए Connection बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है। इसका देखिए इधर पे, अ, 12.6 वोल्ट का Connection, इधर पे होता है ग्राउंड का Connection 0 वोल्ट का, इधर पे 4.2 का, इधर पे 8.4 का, बस ये दोनों से आप, अ, चार्जिंग डिस्चार्जिंग दोनों का ही लाइन निकाल लीजिए, ठीक है। छोटा सा BMS होता है ये दोस्तों होता है 20 एम्पियर रेटिंग का। तो इसमें देखिए, अ, नॉर्मल वोल्टेज 11.1 जो lead acid में 12 वोल्ट होता है, ठीक है। Full charge 12.6, normal low voltage 9.0। अभी दोस्तों बात और एक कन्फ्यूजन जो आप लोगों में होता है कि भाई 12 एम्पियर मतलब कि 12 एच, एकदम ही नहीं दोस्तों। सपोज आप एक 12 वोल्ट का battery यूज़ कर रहे हो जहाँ से आप दो एलईडी लाइट जला रहे हो, तो 2 एम्पियर करके एच, तो 4 एम्पियर निकाला है, आप इजीली ये वाला BMS यूज़ कर सकते हो। आप सेवन सेवन फाइव motor चलाओ जो मैक्सिमम फोर फाइव या सिक्स एम्पियर तक करंट लेता है, आप इजीली ये वाला BMS यूज़ कर सकते हो। मतलब कि लोड करंट ना कि ए एच, लोड करंट आपका बीस एम्पियर से कम होना चाहिए। और कितना ए एच आप इस पर कनेक्ट कर सकते हो तो भाई कोई लिमिट नहीं है, 100 200 300 जितना चाहे ए एच का battery आप बना सकते हो, ये BMS यूज़ कर सकते हो। मगर आपका ये लोड करंट जो है वो 20 एम्पियर से कम होना चाहिए एंड ऑब्वियसली दोस्तों चार्जिंग करंट भी कम होना चाहिए। तो अभी जंप करते हैं 4S BMS पे।
ये रहा दोस्तों फोर एस का BMS एंड ये वाला थर्टी एम्पियर रेटिंग का BMS है। हम लोग ट्वेंटी एम्पियर ज़्यादातर सेल नहीं करते, थर्टी एम्पियर का ही करते हैं, ठीक है। तो ये वाला BMS का देखिए अलग से इधर पे कॉर्ड दिया रहा है जहाँ से आप लोग वायर भी निकाल सकते हो, चाहे तो वैसे भी कनेक्शन करते हो या फिर आपका इधर पे सोल्डरिंग करके भी कनेक्शन कर सकते हो, ठीक है। इधर पे देखिए आपका बी नेगेटिव पे आपका जीरो वोल्टेज का जाएगा एंड बी पॉजिटिव का आपका 14.8 वोल्ट का कनेक्शन जाएगा, ठीक है। And B one B two B three होगा होगा आपका मिडिल का तीन तो बैटरी का connection. P plus P minus दोनों से आपका चार्जिंग डिस्चार्जिंग दोनों का ही पोर्ट निकलेगा। इस BMS के साथ दोस्तों ऐसा आपको वायर कनेक्शन मिल जाएगा जिसको आपको ऐसे वायर कनेक्ट करना है। आप चाहे तो इस वायर के मदद से भी कनेक्शन कर सकते हो, ठीक है। मतलब कि ये पी प्लस पी माइनस को छोड़ के बाकी सभी कनेक्शन ये वायर के साथ ही हो सकता है या फिर शोल्डर करके, दोनों में से कोई भी एक आप चाहे तो कर सकते हो। तो four S B M S का देखिए आप थर्टी एम्पियर रेटिंग का है, मतलब लोड करंट का लिमिट है मैक्सिमम थर्टी एम्पियर। फुल मतलब नॉर्मल वोल्टेज होगा वो fourteen point eight, full voltage होगा sixteen point eight and low voltage twelve. दोस्तों ये वाला battery seven seven five motor के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि इससे पावर भी थोड़ा सा अच्छा मिलता है। ट्वेल्व वोल्ट पे थोड़ा सा कम होता है तो इस पर थोड़ा सा अच्छा मिलता है एंड इससे आप इजीली सेवन सेवन फाइव या इस कैटेगरी के motor को मतलब कटिंग बोले, ग्राइंडिंग बोले, मतलब छोटा मोटा काज हो, ड्रिलिंग बोले तो बहुत ही अच्छा है, काम करता है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग जाम करते हैं सिक्स एस BMS पर। तो ये रहा दोस्तों हम लोगों का सिक्स एस वाला BMS, बहुत ही बड़ा साइज का ये वाला BMS है। एंड इस BMS में देखिए आपको इस पर ज़्यादा सोल्डरिंग वगैरह नहीं करना है, वायर दिया हुआ रहता है, इस वायर को बस ऐसे कनेक्ट कीजिए। battery का जो इंडिविजुअल कनेक्शन जाता है सब इससे हो जाएगा। बस आपको BMS में क्या करना होगा, टोटल battery का जो negative and positive terminal connect करना है एंड पावर और चार्जिंग का जो पी माइनस पी प्लस है इससे निकाल लेना है, ठीक है। ये वाला BMS दोस्तों सिक्स एस BMS है, इसका नॉर्मल वोल्टेज 22.2 वोल्ट होता है, low voltage 18 volt, full voltage होता है 25.2। ये दोस्तों सेवन सेवन फाइव के लिए मैक्सिमम वाला battery का BMS है जो आप सेवन सेवन फाइव motor पे इजीली यूज़ कर सकते हो। अगर आपका ग्राइंडर बोलिए, कटिंग, वुड कटिंग, ड्रिलिंग में बहुत हाई लोड का काम हुआ तो आप अगर lithium ion मतलब ये सभी battery से अगर lithium ion battery बनाएंगे तो ये वाला BMS आपके लिए होगा बेस्ट, ठीक है। अभी चलिए जाम करते हैं ecycle battery का BMS के ऊपर। ये वाला BMS दोस्तों सेवन एस का है एंड ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है ई साइकिल की battery में। ई साइकिल का battery में दोस्तों सेवन एस BMS की ज़रूरत होता है एंड ये वाला BMS की motor पे यूज़ होता है जो लॉन्ग टाइम के लिए चलती है। इसे दोस्तों हीट सिंक से प्रोटेक्टेड है क्योंकि बहुत लॉन्ग टाइम इस पर ये थोड़ा गर्म होता है। तो देखिए ऊपर में एक स्पेशल हीट सिंक दिया हुआ है जहाँ पे इन सभी BMS में कोई भी हीट सिंक नहीं दिया हुआ रहता। Seven S ecycle motor के लिए ये बना हुआ होता है तो इसके ऊपर अलग से मेटल का हीट सिंक होता है, ठीक है। इस BMS में कनेक्शन थोड़ा सा अलग है दोस्तों। इसका कनेक्शन में देखिए बस ऐसा वायर हुआ रहता है, इसको कनेक्ट करिए ऐसे और इससे आपका battery वगैरह सब कनेक्शन हो जाएगा। बाकी battery का जो नेगेटिव टर्मिनल होता है बी नेगेटिव वो इस पे कनेक्ट होगा एंड battery का पॉजिटिव जो होता है पॉजिटिव का एक लाइन ए रेड वाला वैसे कनेक्ट होगा। एंड पॉजिटिव का जो नेगेटिव टर्मिनल होता है मतलब कि आपका battery का चार्जिंग या डिस्चार्जिंग के लिए वो इस पोर्ट से निकलेगा, ठीक है। तो कुछ कुछ लोग दोस्तों ये गलती करते थे कि ई साइकिल के लिए जब battery बात है वो लोग सिक्स एस बी एम एस को चूज़ करते एंड दोस्तों बाद में बोलते हैं कि पावर नहीं मिलता है। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा एक गलत फहमी है। ई साइकिल का battery में always seven S B M S use होता है, क्योंकि देखिए सेवन एस का जो नॉर्मल वोल्टेज है वो है ट्वेंटी सिक्स वोल्ट और सिक्स एस का नॉर्मल वोल्टेज है ट्वेंटी टू। अभी जो ई साइकिल का motor होता है वो ट्वेंटी फोर वोल्ट का होता है, ठीक है, नॉर्मल स्टैंडर्ड। तो ये वाला ट्वेंटी फाइव, इसका लोएस्ट वोल्टेज सेवन एस का देखिए twenty one, full voltage twenty nine. ये seven S B M E C आपका ई साइकिल के लिए सबसे अप्रोप्रिएट BMS है अगर आपको अच्छा स्पीड एंड माइलेज मिल चाहिए तो, ठीक है। तो ये वाला BMS आपका ई साइकिल का BMS हुआ, जो ई साइकिल के battery अगर आप लोग खुद बनाएंगे तो ये वाला BMS आपको यूज़ करना होगा। आगे बढ़ते हैं आपका टेन एस BMS के साथ। ये वाला जो BMS है दोस्तों ये कमाल का BMS है, ये है आपका टेन एस BMS, ठीक है। इधर पे देखिए टेन एस BMS है एंड दोस्तों इसका चार्जिंग करंट है आपका टेन एम्पियर, डिस्चार्जिंग का मैक्सिमम करंट ट्वेंटी एम्पियर का BMS है। इसका भी दोस्तों Connection सेम है, ऐसे करके इसको कनेक्ट करना होगा। सब battery का इंडिविजुअल Connection के लिए ऐसा वायर दिया हुआ रहता है। एंड ऊपर में दोस्तों battery नेगेटिव, पावर नेगेटिव, इन सब के लिए इधर पे पोर्ट दिया हुआ रहता है, B negative, P negative. And दोस्तों इधर पे चार्जिंग का अलग से होता है, जहाँ पे इन सभी का चार्जिंग और डिस्चार्जिंग एक होता है। इसका दोस्तों अलग से पीसी मतलब चार्जिंग का अलग। दोस्तों ये सभी BMS का Connection आपको अगर जानना है तो Connection का डायग्राम वगैरह वो सब मैं दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, लिंक है, लिंक पे जाएंगे तो पूरा Connection वगैरह मिल जाएगा। टेन एस BMS दोस्तों कहाँ पे यूज़ होता है, बहुत सारा दोस्तों hub motor होता है, ई साइकिल का जो hub motor thirty six volt का, या फिर बहुत सारा hub motor mainly thirty six volt का जो जो आता है three fifty watt, four fifty watt, इन सभी में दोस्तों इजीली आप ये वाला BMS यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसका मैक्सिमम ट्वेंटी एम्पियर का रेंज है। अभी ट्वेंटी एम्पियर देखिए दोस्तों, थर्टी सेवन के आप ट्वेंटी एम्पियर से गुण मल्टीप्लाई कीजिए तो सेवन फोर्टी वाट, तो मतलब कि इस BMS से आप maximum seven forty watt, sorry forty two into twenty, eight, eight hundred forty watt तक कोई भी motor इजीली आप इसको ऑपरेट कर सकते हो इस BMS से, ठीक है। तो आपका देखिए इस BMS का normal voltage thirty seven, full charge voltage forty two and cut off voltage thirty volt. Thirty या कुछ कुछ जगह पे आपका थर्टी टू वोल्ट भी होता है कुछ कुछ BMS में, ठीक है, डिपेंड करता है। तो hub motor में, hub motor के लिए अगर आप battery पैक बना रहे हो तो आपको चाहिए थर्टी सिक्स वोल्ट का अगर hub motor हुआ तो ये वाला BMS टेन एस, ना कि दोस्तों नाइन एस, मैं बार बार बोल रहा हूँ नाइन एस नहीं होगा, ten S B M S use करना होगा। उसके बाद आपका आता है लास्ट जो BMS है फोर्टी एट वोल्ट का। ये रहा दोस्तों आपका थर्टीन एस का BMS, मतलब कि फोर्टी एट वोल्ट का अगर आपके पास motor हुआ, thirteen S forty eight volt and twenty ampere supportable, ठीक है। इस BMS का भी Connection देखिए थर्टीन एस टेन एस के जैसा ही, इस पर बस ये वाला वायर लग जाता है ऐसा, ठीक है।
और बाकी का कनेक्शन आपका ये B minus P minus and charging का अलग पोर्ट दिया हुआ रहता है। बहुत ही लंबा वायर दिया हुआ रहता है इसके साथ। अभी दोस्तों एक बात जो गौर करने वाली है आपका seven S, ten S and thirteen S पे हीट सिंक लगा हुआ रहता है, इसलिए क्योंकि ये डायरेक्ट motor ओरिएंटेड होता है, मतलब कि डायरेक्ट जो आपका 48 वोल्ट का जो hub motor होता है या 48 वोल्ट का जो टोटो का motor होता है, उन सभी के battery पैक में ये वाला BMS यूज़ होता है। तो लॉन्ग टाइम के लिए एक दो घंटे में ट्वेंटी एम्पेयर अगर करंट फ्लो हुआ तो आप समझ सकते हो बहुत ज़्यादा हीट होगा, इसके लिए हीट सिंक के साथ प्रोटेक्टेड है। अभी पकड़ लीजिए इसका मैक्सिमम वाटेज कितना होगा, देखिए 54.6 एंड आपका 20 एम्पेयर, मतलब कि दोस्तों अप्रॉक्स आपका 1000 वाट का motor इजीली आप लोग ये BMS के साथ अटैच कर सकते हो। एंड अगर एज की बात करेंगे तो बहुत ही लंबा एज आप लगा सकते हो, फिफ्टी सिक्सटी एज का भी कोई दिक्कत नहीं, आप इजीली battery के साथ ये BMS कनेक्ट कर सकते हो फिफ्टी सिक्स एज battery के साथ भी, ठीक है। और इसका देखिए फुल चार्ज वोल्टेज होगा आपका 54.6, नॉर्मल वोल्टेज होगा 48.1 एंड लो वोल्टेज होगा 39 वोल्ट। ये दोस्तों आपका 48 वोल्ट का अगर आपका hub motor हुआ, नॉर्मल motor हुआ, ज़्यादातर वो 350 वाट या फाइव फोर फिफ्टी वाट का होता है, तो सभी motor के लिए ये वाला BMS आपको यूज़ करना होगा lithium ion battery से जब आप यूज़ battery पैक बनाएंगे तो, ठीक है। और दोस्तों बहुत सारे लोग का ये कन्फ्यूजन रहता है कि भाई ई साइकिल के लिए जब आप मैं battery बना रहा हूँ, ई साइकिल या आपका hub motor हुआ, गो कार्ट हुआ, इन सभी के लिए जब आप battery बनाएंगे तो दोस्तों कौन सा lithium ion battery यूज़ करना चाहिए। दोस्तों मैं जो देखा कि जो बाक बी ए के ब्रांड का battery होता है या फिर रूफर ब्रांड का, उसका battery बहुत ही अच्छा क्वालिटी का होता है। फिलहाल देखिए मेरे पास ये वाला जो battery है दोस्तों बी ए के ब्रांड का होता है एंड दोस्तों इसका आपका जो लाइफ साइकिल होता है करीब 1200 लाइफ साइकिल होता है, ठीक है। तो इस टाइप का battery सबसे बेस्ट होता है क्योंकि दोस्तों ये एट ए टाइम बहुत ही ज़्यादा करंट थ्री सी रेटिंग का होता है, थ्री सी रेटिंग मतलब बहुत ही ज़्यादा करंट ये डिलीवर कर सकता है एंड जो कि motor के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, ठीक है। तो battery पैक अगर आप लोग खुद से बना रहे हो तो मैं ऑलवेज रिकमेंड करूंगा कि बी ए के ब्रांड का जो 2400, 2600 एम एच का battery होता है वो ऑब्वियसली यूज़ करे, वो वाला बेस्ट होता है, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर इनमें से कोई भी BMS आपको खरीदना है तो इस सभी का परचेस लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन से डाल दिया, उधर पे जाके आप ये सभी BMS चाहे तो आपके लिए खरीद सकते हो। एंड दोस्तों बहुत ही कम प्राइस में मैं अवेलेबल है। अमेजन फ्लिपकार्ट में अगर देखेंगे तो भाई जो प्राइस है ना, मतलब सोचने से भी ऊपर की रेंज का है, मगर मैं हम लोगों का जो इसे myinnovation.in उधर पे दोस्तों आपको बहुत ही सस्ते में सभी टाइप का BMS module मिल जाएगा। एंड दोस्तों अगर आपको फुल कंप्लीट battery पैक भी खरीदना है तो वो भी दोस्तों बहुत ही कम प्राइस में मिल जाता है विद सिक्स मंथ के वारंटी के साथ दोस्तों। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आशा करते हैं कि BMS के रिगार्डिंग आपका जो जो कन्फ्यूजन था वो क्लियर हुआ। कैसे BMS का ट्वेंटी एम्पेयर का मतलब ट्वेंटी ए एच नहीं है वो शायद आपको अभी पूरा एकदम कंफर्म होकर पता चल गया कि बीस एम्पेयर मतलब बीस एच नहीं, बीस एम्पेयर मतलब एक करंट रेटिंग का होता है जो जिसके अंदर आपका डिस्चार्ज करंट या चार्जिंग करंट को रखा जाना चाहिए, ठीक है। बाकी दोस्तों और एक क्वेश्चन हो सकता है आप लोगों के अंदर कि भाई फोर एस के बाद में फाइव एस कहाँ गया, सेवन एस के बाद eight S, nine S and ten के बाद इलेवन ट्वेल्व एस कहाँ गया। दोस्तों इन इनमें से जो जो BMS नहीं मिसिंग है लाइक आपका five S, eight, nine S, दोस्तों उस BMS का ज़्यादातर वो यूज़ ही नहीं होता क्योंकि सिक्स एस जो होता है ना आपका फोर एस फाइव एस का BMS तो ज़्यादा आता भी नहीं है। सिक्स एस के बाद सेवन एस, उसके ऊपर दोस्तों इलेवन ट्वेल्व एस का मतलब उन वोल्टेज रेंज में कोई ज़्यादातर कोई ऑपरेशन ही नहीं होता है, ठीक है। सेवन एस के बाद डायरेक्ट आपका टेन एस का जो hub motor वगैरह आता है, उसके ऊपर का motor का थर्टीन एस, थर्टीन के बाद में भी BMS आता है दोस्तों लाइक सेवेंटी टू वोल्ट का। मगर फिलहाल हम लोग उतना ज़्यादा सेवेंटी टू वोल्ट का battery पैक नहीं बनाते, इसके लिए वो वाला BMS मेरे पास अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं नहीं बना पाया। मैं फोर्टी एट वोल्ट तक मैक्सिमम battery पैक अभी फिलहाल मैन्युफैक्चर करता हूँ, इसके लिए दोस्तों मैंने फोर्टी एट का BMS मेरे पास है, तो मैंने दोस्तों थर्टीन एस तक मैंने BMS का ये वीडियो बनाया। बाकी दोस्तों वीडियो कैसा लगा जैसे कमेंट कीजिएगा, कोई भी कंफ्यूजन हो तो। एंड बहुत ही जल्दी दोस्तों मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन से वो वाला लिंक भी डाल दूंगा, जहाँ पे जाके आप सभी BMS का जो Connection है, Connection का कैसे battery से Connection करना हो तो उसका भी पूरा एक डिटेल ब्लॉग आपको मिल जाएगा। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, बहुत जल्दी मिलता हूँ नया एक्साइटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा।